हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने कॉलेज में। दोस्तों जैसे आप लोगों को पता चल ही गया कि अब आप लोग एग्जाम दो टर्म में होने की बजाय सिर्फ और सिर्फ एक एग्जाम होगा, और एक एग्जाम कैसा होगा ये दोनों टर्म मिला करके जो Syllabus था उसी के आधार पर पूछा जाए। यानी जो पहला एग्जाम होगा दोस्तों वो पूरा पूरी ऑब्जेक्टिव होगा, और जो दूसरा एग्जाम होगा दोस्तों वो पूरा पूरी सब्जेक्टिव होगा, यानी कि जैसे आप लोग का फर्स्ट टर्म और सेकंड टर्म था दोनों एक साथ लिया जाएगा। दोस्तों फर्स्ट टर्म तो आप लोग पढ़ चुके हो, अच्छा से रिविजन कीजिए। अब दोस्तों मेन है सेकंड टर्म। जी हाँ दोस्तों, सेकंड टर्म का एग्जाम दोस्तों आप लोग अच्छे से देना है, तभी आप लोगों का अच्छे से पूरा ओवरऑल नंबर आएगा। तो इसके लिए दोस्तों आप लोग को सेकंड टर्म का Syllabus को भी जान लेना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है, जिससे आप लोगों का सेकंड टर्म यानी जो एग्जाम होगा सब्जेक्टिव, उससे सवाल पूछा जाएगा। तो चलिए देख लेते हैं Syllabus को किस तरह से आप लोग को देखना है। दोस्तों इसमें दो प्रकार का Syllabus आप लोग को पहले ही बता दूं मैं। दोस्तों एक है रिड्यूस Syllabus, ठीक है, एक है रिड्यूस Syllabus. रिड्यूस Syllabus में दोस्तों आप लोग को क्या कौन कौन से चैप्टर पढ़ने हैं इसमें दिया गया है, और एक है डिवाइडेड Syllabus, ठीक है। बता दो डिवाइडेड Syllabus का मतलब क्या है दोस्तों। डिवाइडेड Syllabus का मतलब उसमें फर्स्ट टर्म और सेकंड टर्म का अलग अलग बांटा हुआ है। सभी को अभी डिटेल में बताएंगे। जो भी विद्यार्थी सेकंड टर्म के एग्जाम में अच्छा नंबर लाना चाहते हैं या फिर अच्छे से तैयारी करना चाहते हैं, वीडियो को पूरा देखिए। मैं दोस्तों क्लासेस भी लाऊंगा आप लोगों के लिए, चिंता मत कीजिए, लेकिन अभी Syllabus को पहले जान लीजिए कैसे देखना है कैसे नहीं, और सभी दोस्तों को शेयर कर दीजिए ताकि सभी को इसके बारे इसके ला, इसका लाभ हो। दोस्तों किसी का अच्छा कीजिएगा तो आपका जरूर अच्छा होगा, तो शेयर करके जरूर बता दीजिए। तो चलिए देख लेते हैं कि आखिर क्या क्या। सबसे पहले हम लोग रिड्यूस Syllabus को देखेंगे कि आखिर कौन कौन सा चैप्टर इसमें माइनस हुए हैं, और मैं दे, देखने सिखा दूंगा। बाकी आप लोग को सारा पीडीएफ दोस्तों आगे मैं बता दूंगा कहां पर आप लोग को मिलने वाला है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। चैनल पर जितने सर विद्यार्थी पहली बार आए सब्सक्राइब दोस्तों जरूर कर लीजिएगा इसी प्रकार का अपडेट पाने के लिए, अच्छी अच्छी वीडियोस पाने के लिए और अपने एग्जाम की तैयारी बहुत ही धाकड़ तरीके से करने के लिए। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों आप लोग यहाँ देख सकते हैं संक्षिप्त पाठ्यक्रम अकादमिक वर्ष 2021-22 जो बोर्ड एग्जाम 2021-22 आप लोग का होने वाले, मतलब इसी साल, उसके लिए Syllabus है। क्लास नाइन्थ के लिए दोस्तों क्लास नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ सभी के लिए यहाँ पर आप लोग का Syllabus है। चलिए एक एक देख लेते हैं। सबसे पहले आप एक जस्ट एग्जाम्पल के तौर पर समझ लीजिए, ठीक है। ये हिंदी है, जैसे हिंदी में ये गद्य खंड है, ठीक है, और इधर आगे है पदखंड, ठीक है। इसमें देखिए आप लोग हाँ नहीं लिखा होगा, मतलब अगर पूछे कि हिंदी में जो नाइन्थ क्लास का है प्रेमचंद दो बैलों की कथा, उसमें लिखा है हाँ मतलब ये चैप्टर आएगा, यहाँ भी हाँ मतलब ये चैप्टर भी आएगा, यहाँ नहीं लिखा हुआ देखिए तीन नंबर में श्यामाचरण दुबे द्वारा लिखा हुआ उपभोक्तावाद की संस्कृति, ये नहीं है, मतलब ये चैप्टर दोस्तों आप लोग का नहीं आएगा, ठीक है। तो इस प्रकार सब में हाँ नहीं है, जिसमें हाँ है वो आएगा, जिसमें नहीं लिखा हुआ वो चीज़ नहीं आएगा। चलिए और कुछ एक्स्ट्रा आप लोग को हम यहाँ पर बताते हैं। दोस्तों मैं यहाँ पर आप लोग को बताना चाहता हूँ, ये जो Syllabus आप लोग दिख रहा है ये फर्स्ट प्लस सेकंड दो, दोनों टर्म का कंबाइन है। इसके बाद मैं आप लोग को और एक Syllabus दिखाऊंगा जिसमें डिवाइडेड है, ठीक है। पहले आप समझ जाइए कैसे देखना है। जैसे फर्स्ट लगभग फर्स्ट का आधा चैप्टर आप लोग का फर्स्ट में आ रहा है, सेकंड का आधा चैप्टर सेकंड में आ रहा है, यहाँ देखिए मतलब आधा चैप्टर सेकंड में आ रहा है। ये सब देखिए, ये सब आप लोग का सेकंड टर्म में आने वाला है। जैसे इसी को देख लीजिए आप, ठीक है। Linear equation and two variables क्या है, 4.5 equations of linear parallel to the X and Y axis, मतलब ये चैप्टर तो आएगा बट ये वाला टॉपिक से सवाल नहीं पूछे जाएंगे, ठीक है। इसी प्रकार के दोस्तों सारा चीज़ है।
आगे अगर आप साइंस का देखने चाहिएगा तो साइंस में भी वही चीज़ है, यहाँ पर देख सकते हैं कि कार्य तथा ऊर्जा लिखा हुआ है। हाँ ये चीज़ तो आएगा, बट उसमें से दोस्तों ऊर्जा संरक्षण का नियम से जो टॉपिक है उस टॉपिक से सवाल आप लोग का नहीं पूछे जाएंगे। ध्यान में आ रहा है ये बात, समझ गए। ध्वनि चैप्टर हाँ है, मतलब ये चैप्टर तो आएगा, इससे सारे सवाल आएंगे, बट पराध्वनि के अनुप्रयोग और मानव कर्ण का संरचना इस टॉपिक से आप लोग का सवाल एग्जाम में पूछे नहीं जाएंगे सेकंड टर्म में, ठीक है। तो आशा करते हैं दोस्तों इस प्रकार सब लोग ये चीज़ देखना सीख गए होंगे। बस चैनल पर अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो किस बात की देरी कर रही है यार, जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और सभी दोस्तों को शेयर जरूर कर दीजिए। तो इसी प्रकार दोस्तों कुछ अपडेट था, ये अपडेट क्या ही बोलूँ, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, जो जो अच्छा नंबर लाना चाहते हैं अभी फिलहाल आप लोग तैयारी शुरू कर दीजिए और अच्छे से पढ़ाई में लग जाइए, क्योंकि एग्जाम के लिए ज़्यादा वक्त नहीं बचा है, मुश्किल से और दो से ढाई महीने का वक्त बचा हुआ है, तो अच्छे से तैयारी कर जाइए और एग्जाम में बहुत ही अच्छा नंबर लाइए। चलिए दोस्तों अभी के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में जल्द ही, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।